दोस्तों, अभी तक आपने आधार कार्ड का नाम तो सुना ही होगा। स्कूलों में जब भी बच्चे का एडमिशन होता है तो उसे आधार कार्ड मांगा जाता है और आधार कार्ड के बिना एडमिशन नहीं होता। लेकिन अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंडर केंद्र सरकार ने स्टूडेंट्स के लिए अपार कार्ड बनाना शुरू कर दिया है। यानी कि हर बच्चे का एक अपार आईडी कार्ड होगा। जैसे अभी तक आपके पास आधार कार्ड होता था, अब आपके पास अपार आईडी कार्ड भी होगा, जो one nation one student ID के रूप में काम करेगा। और अभी ये शुरुआती दौर है, आपके स्कूलों में बनाना शुरू हुआ है या नहीं हुआ है, बट ये पूरे देश में सभी स्कूलों में हर राज्य के हर स्कूल के, चाहे सरकारी हो या प्राइवेट हो, चाहे आपकी कोई सी भी क्लास हो, सभी का बनना शुरू हो गया है। और धीरे-धीरे इस अपार आईडी कार्ड के बिना आपको शायद एडमिशन ना मिले, आपका स्कूल ट्रांसफ़र ना हो, आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में एडमिशन ना ले पाओ, तो भैया अपार जो आईडी कार्ड है उसे बनाना शुरू कर दीजिए। बाकी जल्दी ही इसकी पूरी डिटेल मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर दूंगा। आप में से कितने बच्चे जानना चाहते हैं कि अपार कार्ड क्या है, इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और ये क्यों बनाया जा रहा है, कमेंट सेक्शन में अपना ज़रूर राय लीजिए। और आपकी कौन सी क्लास है, कौन सा स्कूल है, आप साथ में अपना स्कूल भी ज़रूर मेंशन करें कमेंट में। आप हमें Whatsapp चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं आपको सारी डिटेल जो भी नहीं आती उसे शेयर कर।